बस्पा प्रत्याशी जहीर एहमद की जनसभा विपक्ष पर बोला हमला बस्ती चिले के कप्तान गंज विधान सभा 308 में आज बस्पा प्रत्याशी जहीर एहमद उर्फ जिम्मी का जनसभा कारे क्रम अपार भीड देखकर प्रत्याशे गदगद हुए और उन्होंने जनसमू से अपील की है कि एक बार मुझे विधायक बना दो मैं जनता से हर दुख दर्द में शामिल रहूंगा इसी क्रम में वक्ता के रूप में सीता राम शास्री ने कहा बसपा सरकार में हर वर्ग को देखा गया और बसपाप की सरकार में अधिकारी समय से आते थे कार्याले और गरीबों की सुनवाई होती थी जब से बीजेपी सरकार आई है गरीबों को हाशिये पर खड़ी कर दी है हमने संकल्प लिया है कि अगर आप लोग हमको चुन करके विधान सभा पहुँचाएंगे तो हर गरीब मजरूम भाई का सुख में दुख दर्द में हमेशा साथ रहूँगा मैं सभी भाई और माता बहनों से अपील करता हूँ कि एक बार हमको विधान सभा में पहुँचाएं और कप्तान गंज का विकास देखिए मैं अपने दम पर कप्तान गंज की विकास के लिए संकल्प कर रहा हूँ जहर आमद ने कहा आपके विधान सभा क्षेतर का वेटा हूँ इसी धर्ती पर पैदा हुआ हूँ इसी धर्ती से चुनाव लड़ रहा हूँ सपा को बाहर भगाओ सभी मतदाताओं से अपील है कि 22 साल सरकार मंत्री रहने के बावजूद भी विकास का कोई कारेन नहीं किया आज अपने गाउं पर उसका कोई बेटा चुनाव लड़ रहा है उसका समर्थन करने के लिए आप से अपील करता हूँ कि आने वाले तीन तारीख को आप लोग भारी मतों से विजयी बनाईए जिससे आपका विकास हो सके आपके क्षेत्र का विकास हो सके और गरीब मजदूरों की दवा में भी भागेदारी बनाऊंगा आने वाले समय में अगर सब मिलकर की हमको विधायक बनाएंगे तो हम सभी को विधायक का पावर देंगे और कोई भी मेरी जिम्मेदारी है आपको जहीर एहमद आपसे वोट की मदद मांगेंगे जनसभाग करते हुए जहीर एमद, उम्री भीर, बस्पा प्रत्याशी जहीर एमद, बस्ती जिले से अनिल शुकला की रिपोर्ट जिले जाएंगा बस्ता पर्मिस्टा करो एक बार मुझे बना चाहता है यह दूना विदायक जो रहे अपकर यह मुगत बजार की मिली थी और यहाँ पर्मिस्टा के हिसाब से कंभीड कटा किया है और नहीं तो जन्मानस को बहुत आजाते हैं बहुत कपताने इनके विदानत कि लोग बहुत सारे लोग आने लिए तैयार थे मैंने मना कर दिया कि बहुत जदा बीड़ नहीं करनी है को विद्ध को देखते हुए इसलिए जो है यहां कप्तान इंच का हास्पिटल जिस दिन में विदायक बहुत के अगले दिन ही जिस दिन हाथ में हमारे परवार पत है उसके अगले दिन कप्तान इंच का हास्पिटल मैं आउचक ने रिचन करके उसको जो भी पुचित ब्यास्ता होगी में कराने को सकते हैं अगर साथ नहीं देना होता तो मंच तक नहीं है और मंच तक आए हैं तो दिल से साथ हैं असल जंता आपको सुन लिएगा तो आप सकते हैं और मुद्द बहुत हैं और व यहां कंद्र नगज में हर मुद्दों को लेकर लोगता रहा होंगा लोऌत 6 को लिकिन कंता ने सब ने अप लिकिन यग borrowed किसान नौजवान और बेरोजगार के बहुत सारे उमीदें हैं उमीदों पे खरा उतरने काम करूंगा हर नौजवान का साथ दूंगा चाहें वो अपरे सरकार से क्यों ना लड़ जाओ कि अपरेंजी आ रही है आप देखिए आप लोग भाट कवर करिएगा अपर अपरम पार भीड़ोंने जा रही है